दोस्तों, संभोग के विषय में ऐसी जानकारी लेकर आए हैं जो शायद आपको जानना और अपने जीवन में उतारना ज़रूरी है, जो आपके वैवाहिक जीवन को सुखमय बनाती है। साथ ही साथ वैवाहिक जीवन में स्थिरता, जो मनोवैज्ञानिक और धार्मिक ग्रंथों के हिसाब से मान्य है। इसलिए दोस्तों, वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। अभी के लोग संभोग के विषय में जानने में रुचि तो लेते हैं, लेकिन इस संबंध में बातें करने से कतराते हैं। संभोग एक ऐसा विषय है जो नाम मात्र से ही आपके जीवन में एनर्जी ला देते हैं। इसका सही उपयोग और जानकारी आपके जीवन में स्थिरता लाने का काम करता है। प्राचीन भारत में संभोग के विषय में सिर्फ चर्चा ही नहीं होता थी, बल्कि उनके विषय में पढ़ाया भी जाता था। अध्ययन कहता है, तेरहवीं सदी में भारत में संभोग को लेकर माहौल खुला था। इस पर लोग खुलकर चर्चा करते थे। प्राचीन समय में इसके कुछ नियम थे जिनकी हम चर्चा करते चले। पहला, पीरियड में संभोग नहीं करना चाहिए। धार्मिक मान्यता अपवित्र से और मनोवैज्ञानिक कारण यौन जनित बीमारियों से है। दूसरा, दिन सुबह शाम और पूजा करने वाले समय में संभोग वर्जित था। तीसरा, गर्भकाल में संभोग करना अनुचित समझते थे। चौथा, पवित्र वृक्षों, श्मशान घाट, पवित्र स्थल, गुरुकुल, अस्पताल जैसे स्थान पर संभोग करने की मनाही थी। पुराने ज़माने में संभोग के प्रति विचार खुले थे। इन्हीं कारणों से लोग उनके विषय में खुल के बात करके और पौराणिक नियमों को अपनाकर ज़्यादा समय तक शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य सुख प्राप्त करते थे। साथ ही साथ सहचार्य अशोक और वंश वृद्धि की कला अपनाते थे। उन लोगों का मानना था कि नियमों में बंध कर संभोग करने से बीमारियों और आपदाओं से बचा जा सकता है और शारीरिक सुख को ज़्यादा समय तक बरकरार रख सकते हैं। इसलिए अपने जीवन में स्थिर संभोग के लिए प्राचीन नियमों के साथ साथ कुछ नियम जो आप पालन करते हैं तो संभोग और वैवाहिक जीवन सुखमय हो जाएगी। संभोग में साथी की सहमति, गर्भकाल का संबंध, पूरी नग्न अवस्था का संबंध, खुले में संबंध, पराई स्त्री से संबंध, इन चीज़ों को त्याग कर अपने जीवन में स्थिरता वाला प्यार ला सकते हैं। अंत में दोस्तों, वीडियो की जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और हाँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलें।